जय हिंद, स्वागत है आपका फिर से न्यू वीडियो में। आज हम लोग जानेंगे कि भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के बीच क्या क्या गलतियां हुई जो हमें नहीं करना चाहिए था। अब सबसे पहले बात करें भारत पाकिस्तान का इतिहास, तो भारत तो पता है सबको, लगभग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता होगा आज़ाद कब हुआ था। भारत भारत अगर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास संविधान लागू किया गया था। सारा संविधान नहीं, कुछ तो इसी दिन संविधान लागू कर नहीं, छब्बीस नवंबर को लागू कर दिया गया था। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो यही जो आज़ादी का मेन मुद्दा अगर बात करें तो आता है छब्बीस जनवरी को। और पाकिस्तान कब आज़ाद हुआ? पाकिस्तान हमको लिखने भी नहीं आता कहाँ पाकिस्तान, लो इसको इंग्लिश में कर देते हैं क्योंकि इंग्लिश के पास बहुत छोटा अक्षर है, इसके पास भी ज़्यादा नहीं है। हमारे यहाँ का जनसंख्या देखो डेढ़ अरब, इसके यहाँ का ये भी बहुत तेज कर रहा है, जल्दी बढ़ा, आप कुत्ता है कहाँ करे। तो पाकिस्तान आज़ाद हुआ था चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ये चौदह अगस्त को आज़ाद हुआ था। हमारे यहाँ जो है, हमारे इतिहास में बहुत इतिहास है, शुरू से लेके एक ईस्वी से लेके चाहे यहाँ तक आओ पूरा 2023 तक पहुँचे, पूरा इतिहास है अपना। जितने समय कोई स्कूल नहीं था उतने समय तो हमारे यहाँ गुरुकुल की गुरुकुल चला करता था। और ये कहाँ पढ़ाता है? ये शायद फ्रांस का इतिहास पढ़ता है। फ्रांस का जितना इंग्लिश वाला लोग है सब फ्रांस, ये फ्रांस का पढ़ता है, फ्रांस का। इसका कोई अपना इतिहास नहीं। अरे जब हम ही इसके इतिहास है, इसके पापा हम ही है, तो कहाँ बताए इतिहास इसका कहाँ से होगा, हम ना पैदा किए। अब बात करें, देखो अगर भारत और पाकिस्तान इस मुद्दे को लेकर खड़ा होता है कि हम अलग नहीं हुए थे तब, अगर अलग नहीं हुए होते बाबू ना, तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती आगे, बहुत प्रॉब्लम होती आगे। जब बंटवारा किए इसका, अच्छे ढंग से बंटवारा भी नहीं कर पाए। जब बंटवारा कर रहे थे ढंग से किए होते, ये ऊपर वाला इसको कश्मीर, इसको लटका दिए बिचवे में। ये ससुरा इधर से ठोकता है, कहता हमारा है पाकिस्तान, और इधर से ये चोरकट ये चोरकट आता है, लात मारता है हमेशा। मतलब हो क्या रहा भाई, कम से कम बंटवारा अच्छे ढंग से हुए किए होते। ये हमेशा मतलब धमकी देता है। अभी पिटाया था ये जब उन्नीस सौ बासठ में जीता, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ में जब कब्जिया लिए तब कहा अब हम जीत गए, अब शांति शांति का प्रस्ताव रख दिया। हाँ, इतना चालाकी कर दिया। और फिर बाद में इसको चढ़ा दिया, चल चल हम तुम्हारे साथ हैं। ये जहाँ हिंद कहाँ गया, हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई, चीनी भाई भाई, अच्छे से लिखे, हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई। ये तो एक मिनट में निपटा दिया। जब ये कब्जिया लिया अरुणाचल प्रदेश के यहाँ, तब तो ये बोल दिया ख़त्म सब। तब इसको बढ़ावा देने लगा। अरे ये कुत्ता पे कभी भरोसा नहीं करना चाहिए हमें, ये शुरू से चोर था यहाँ। मतलब हम क्या बताए उतना समय दिमाग को। इनको अगर बंटवारा करना चाहिए या कुछ भी, ये तिब्बत को हथिया लिया, कुछ नहीं कर पाए तिब्बत वाले। खैर ये तो इसी का था वहाँ, ठीक है, लेकिन हमसे कोई मदद मांगने आता हम तो सांप का मदद कर देते हैं, लेकिन नहीं, इसका बहुत बुरा हाल है। यही चोरकट है। ये जब चढ़ाया इसको उन्नीस सौ पैंसठ में, उतने समय लतिया उठा। फिर उसके बाद जब ये बंटवारा हुआ, अच्छे से बंटवारा भी नहीं हुआ, हमेशा सुनना पड़ता है भारत चीन। और आज आज भारत और पाकिस्तान अगर कोनो मुद्दा होता है, कोई भी इलेक्शन का बात हो, तो कन्फर्म है कश्मीर में ज़रूर कोई ना कोई मरेगा। क्या बात है, पुलवामा अटैक, मतलब कुछ ना कुछ ज़रूर होता है। धारा तीन सौ सत्तर, धारा तीन सौ सत्तर को रफा दफा तो कर दिए, कोनो मतलब नहीं निकला। हाँ ये है, बोल रहे थे कि नहीं वो करेंगे कि नहीं, अरे मतलब नहीं हटाया जाएगा, लेकिन हाँ आप हटा दिए ये तो सही है। लेकिन अब भी जब भी कोई बात होता है तो भारत और पाकिस्तान, अगर कोई भी बात हो भारत पाकिस्तान, सबसे पहले इसी का नाम आएगा, चोरकट का, इसी का नाम। और इसका चाल भी वैसे है, ये है थोड़ा बदतमीज है, और इधर से अमेरिका ठेलेगा, यूएसए इधर से ठोकेगा इसको, बोलेगा चल चल चल।
अब मजबूर है भारत। अगर रूस ना रहे ना, रूस बता दूं, अगर रूस ना रहे तो भारत अकेले कुछ नहीं कर सकता। कहाँ हथियार कहाँ लेके जाओगे? ये चोरकट के पास जाओगे खरीदने? ये वैसे नहीं देगा। ये मत सोचो अगर साथ दे रहा तो ये, ये हमेशा साथ नहीं देगा, ना कश्मीर देगा, ना चीन देगा, ना ये। जब हाल है यार, बंटवारा कम से कम अच्छे से किए होते तो सबसे पहला यही था कश्मीर मुद्दा। कश्मीर मुद्दा, कश्मीर मुद्दा। अकेले पूरे विश्व में किसी देश का औकात नहीं है कि India से लड़ ले कोई भी। अब लेकिन ना, जहाँ ये रहेगा चरकट, ये हरामखोर यूएसए सबसे हरामखोर है यही, हमेशा लड़वाने की सोचता है। इस कुत्ते को अगर मिल जाए ओसामा बिन लादेन जैसा ना दस लोग मारे एकदम बर्बाद तबाह हो जाए। नहीं, पहला ये हेडिंग हो गया भारत कश्मीर मुद्दा। भारत कश्मीर मुद्दा खैर अब तो निपटा गया है, लेकिन आज भी जब भी इलेक्शन की बात आती है तो ये ज़रूर सुनोगे कि यहाँ पर इतने लोग मारे गए, ये बात होती है कश्मीर की। इसके पहले जब कश्मीर पे हमला हुआ था, जैसे सियाचिन ग्लासियर, अरे सियाचिन ग्लासियर नहीं, वो कहाँ फोड़ा था, अरे भैया कारगिल में, कारगिल, कारगिल में वहाँ भी हुआ था ही। वो तो भगवान सीधे थे। कारगिल के समय प्रधानमंत्री कौन था? अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी भगवान सोच थे। अगर ये नहीं होते ना तो फिर तब तो गया था कश्मीर एकदम पूरे।